हलो इस्ट्रेंट सार्दी क्लासेश में आपका स्वागत है आज मैं आपको एक बहुती इंपोटेंट कोशिन कराने जा रही हूँ जो कही बार एक्जाम में पूछा जाता है यह मैंने लिख रखा है कि यह आगरा यूनिवेस्टी अवद में मेरेट में पूरवांचल यह हमारा चैप्टर डिफ्रेंशेशन एक्वेशन और फस्ट और फस्ट डिगरी का कॉश्चन है तो यहाँ पर हम वेरियेवल सेपरेट मेथर्ड यूज़ करेंगे क्यों यहाँ पर एक्स की टर्म को एक तरफ और य की टर्म को एक तरफ कर देंगे तो क्या कर सकते हैं हम आप देख रहे हो डिवाई ओवर डिएक्स एक्वाल एक्स मैनिस वाई है तो हम मैनिस वाले टर्म को नीचे ला सकते हैं तो एकी पावर एक्स और यह नीचे आके क्या हो जाएगा एकी पावर वाई सेम हम यहां भी करते हैं x square नीच लाए e की पावर y e की पावर y इधर साइड चला जाएगा ऐसे भी लिख सकते हैं lcm ले लेते हैं e की पावर x प्लस x square upon e की पावर y e की पावर y को dy की तरफ भेज़ेंगे और dx को इधर भेज़ेंगे variable, separable method यूज़ कर रहे हैं लेख देंगे using variable separate method तो e की पावर y dy equal e की पावर x प्लस x square dx integrate कर देंगे integrate both side of equation first इसको हम first माल लेंगे तो यह हो जाएगा e की पावर y dy equal e की पावर x प्लस x square dx आप लोग सभी जानते हो कि e की पावर y e की पावर x का differentiation कितना होता है e की पावर x तो वह ही लग देंगे e की पावर y है तो e की पावर y का जो integration है वो क्या हो जाएगा e की पावर y ठीक है इस्ट्वेंड्स और यहाँ पर e की पावर x का integration e की पावर x प्लस x square का integration क्या होगा x q by 3 integration में एक फॉर्मूला होता है x की पावर n का अगर हम integration करते हैं तो x की पावर n प्लस 1 अपॉन n प्लस 1 आता है तो यहाँ पर n की वैलिव 2 है तो x की पावर यह हो जाएगा 2 प्लस 1 2 प्लस 1 तो यह हमारा आगया x q अपॉन 3 और यहाँ पर हम एक variable constant c जोड़ देंगे तो हमारा अंसर क्या आजाएगा e की पावर y equal e की पावर x प्लस x q उपॉन 3 प्लस c तो यह हमारा यहाँ अंसर आचुका है तो students आप मेरी वीडियो को like, subscribe और share करना ना